Hi friends, welcome channel fact Ganesha. तो दोस्तों, इस दिन चप्पल जूते खरीदना और पहनना माना जाता है अशुभ, बढ़ सकती है आपकी मुश्किलें। जी हाँ दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि गलत चीज का गलत दिशा में रखा जाए तो उसका अशुभ प्रभाव करियर, आर्थिक स्थिति, स्वास्थ्य, वैवाहिक जीवन आदि सभी वस्तु पर पड़ता है। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के नियमों का पालन करने से व्यक्ति का जीवन आसान हो जाता है। कई ऐसी चीजें होती है जिन्हें कुछ खास दिनों या समय पर खरीदना माना जाता है। अक्सर हमारे बुजुर्ग हमें इन बातों को लेकर रोकते टोकते हैं, लेकिन कई लोग इन्हें नकारते रहते हैं। नतीजन सब कुछ ठीक चल रहा हो तब भी जीवन में समस्या होने ही लगती है। हम इसके पीछे का कारण समझ नहीं आता है। आपका भाग्य और दुर्भाग्य भी आपके द्वारा की जाने वाली खरीदारी से जुड़ा हुआ होता है। उनमें से एक है दोस्तों जूते चप्पल खरीदना। आइए जानते दोस्तों किस दिन जूते चप्पल नहीं खरीदने चाहिए और किस दिन खरीदना चाहिए। तो दोस्तों, ये जानने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल बटन पर क्लिक जरूर करें। तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से। तो दोस्तों, वास्तुशास्त्र में कई ऐसी चीजें हैं जिन्हें खरीदना मना है। उनमें से एक है फुटवेयर, यानी कि चप्पल और जूते। हर व्यक्ति अपनी सुविधा और जरूरत के हिसाब से चप्पल जूते खरीदते हैं, लेकिन वास्तु के अनुसार अमावस्या, मंगलवार, शनिवार या ग्रहण के दिन जूते चप्पल खरीदने से बचना चाहिए। इसलिए ऐसा माना जाता है कि मुश्किलें बढ़ती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि और पैर का आपस में संबंध है, इसलिए बड़े बुजुर्ग अक्सर कहते हैं कि शनिवार के दिन जूते चप्पल नहीं खरीदना चाहिए। यदि आप शनिवार के दिन जूते चप्पल खरीदते हैं तो व्यक्ति का shani dosh होता है। इससे शनि देव नाराज हो जाते हैं और घर में दुख दरिद्रता बढ़ती रहती है। दोस्तों, वास्तुशास्त्र में नए जूते और चप्पल खरीदने और पहनने के शुभ दिन के बारे में बताया गया है। ऐसा माना जाता है कि शुक्रवार के दिन, जी हाँ दोस्तों, शुक्रवार के दिन नए जूते चप्पल खरीदना और शुक्रवार को नए जूते चप्पल पहनना सबसे अच्छा माना जाता है, यानी कि शुभ माना जाता है। दोस्तों, वास्तुशास्त्र में उपयुक्त या फटे पुराने जूते या चप्पल को फेंकने का भी उल्लेख है। परंपरा के अनुसार पुराने जूते चप्पल शनिवार के दिन किसी भी शनि मंदिर में बाहर रखना चाहिए। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार जिस बिस्तर पर आप सोते हैं उनके नीचे जूते चप्पल नहीं रखने चाहिए। ऐसा करने से बिस्तर पर सोने वाले व्यक्ति की सेहत पर विपरीत असर पड़ता है और पति पत्नी के रिश्तों में भी दरार आ जाती है। तो दोस्तों, ये बात अवश्य ध्यान रखें और इसी दिन जूते चप्पल अवश्य खरीदे। तो दोस्तों, इस तरह से आप कुछ बातों का ध्यान रखते हैं तो आपका जीवन अच्छे से गुजरेगा, सुख समृद्धि और शांति बनी रहेगी और आपकी हर एक इच्छा तुरंत पूर्ण होगी। तो दोस्तों, आपकी वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा और कमेंट्स में जय श्री महालक्ष्मी नमः अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद।